और मैं सीधे आपको लेकर चलती हूं, हमारे साथ हमारे सहयोगी इस वक्त मौजूद हैं। नूह से अहमद बिलाल, वरुण जैन हमारे साथ मौजूद हैं, नूह से ही दीपक रावत हमारे साथ जुड़े हैं और साथ ही दिल्ली से दिव्यांकर भी हमारे साथ मौजूद हैं। लेकिन सबसे पहले आपको वरुण के पास लेकर चलूंगी। वरुण के साथ ही अहमद बिलाल भी वहीं पर मौजूद हैं। वरुण से जानते हैं, वरुण आप नूह में किस इलाके में मौजूद हैं और वहां पर सुरक्षा को लेकर जो कहा जा रहा है कि साहब चप्पे चप्पे पर पहरा है, छावनी में नूह को तब्दील कर दिया गया है, उसकी स्थिति क्या है जमीन पर, वो दिखा दीजिए।
देखिए बिल्कुल, मैं नलहड़ मंदिर से करीब पाँच सौ मीटर पहले रुमाना मौजूद हूं। इस रास्ते से आगे किसी को भी जाने की इजाज़त नहीं है, मीडिया को भी नहीं जाने दिया जा रहा है। कोई लोकल जो नूह का शख्स है, अगर उसे जलाभिषेक करने के लिए जाना है तो उसका बाकायदा I card check होगा, उसका आधार कार्ड चेक होगा, वो भी उसमें भी लिमिटेड लोगों को वहाँ पर जलाभिषेक के लिए जाने दिया जा रहा है। मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ तो करीब एक दर्जन जगहों पर हमारी चेकिंग हुई है। बाकायदा डिग्गी खोलकर चेक किया गया, I card देखा गया, रजिस्टर के अंदर नाम पता लिखा गया, एंट्री की गई, मोबाइल नंबर लिखा गया, पूरा किलेबंदी कर दी गई है, नूह की छावनी में तब्दील कर दिया गया है। ऐसा कोई रास्ता नहीं है जो कि नलहड़ मंदिर या फिर नूह की तरफ आने का रास्ता हो, वहां पर एक दर्जन जगह पर चेकिंग ना हो। जो शख्स नूह का लोकल रहने वाला नहीं है उनको वापस लौटा दिया जा रहा है, क्योंकि इस बार प्रशासन कोई कोताही नहीं बरतना चाहता। जानता है कि पिछली बार जिस तरीके से हिंसा हुई और इस बार भी इजाजत ना मिलने के बाद वी एच पी जिस शोभा यात्रा के लिए आह्वान कर रहा है, कहीं अगर ऐसा हुआ, हालात खराब हुए तो जवाब सरकार प्रशासन कैसे देगा। और इसीलिए पूरे नूह को किले में तब्दील कर दिया गया है, छावनी में तब्दील कर दिया गया है। हर छोटे छोटे रास्ते पर पुलिस के दर्जनों बैरिकेड्स लगाए गए हैं, चेकिंग की जा रही है।
जी
धारा एक सौ चवालीस पहले ही लगा दी थी, इंटरनेट पूरी तरीके से सस्पेंड है। तो जिस तरीके से अभी जो नेता कह रहे थे वी एच पी के कि प्रतीकात्मक तौर पर वो जो शोभा यात्रा निकालेंगे, तो लगता है यही है कि जिस तरीके से छावनी और पुलिस बल का प्रबंध है, जलाभिषेक मंदिर के अंदर चल रहा है, जो लोकल यहाँ के रहने वाले हैं वो पहुंच रहे हैं अपनी बाइक से या पैदल और वहां पर जलाभिषेक कर रहे हैं।
आप अपनी बात कहते रहिए, साथ ही जरा तस्वीरें भी दिखाते रहिए वरुण।
और शायद उसी
जी जी जी
देखिए बिल्कुल मैं तस्वीरों से ही पूरा यहाँ का बयां करना चाहूंगा कि किस तरीके से जो पूरा इलाका है वो छावनी में तब्दील है। नूह से करीब पाँच सौ मीटर पहले ये आप अस्पताल देखेंगे, इस अस्पताल से आगे आ जाने की इजाज़त नहीं है। यहाँ पर आपको Haryana पुलिस के जवान नजर आएंगे, तो वही अगर आप दूसरी तरफ देखेंगे तो वहां पर आपको Haryana पुलिस नजर आ जाएगी। बीच रास्तों में करीब दस कंपनी, आपको रुमाना बता दूं, रैपिड एक्शन फोर्स यानी पैरामिलिट्री फोर्स की तैनाती की गई है। दस कंपनी फोर्स पूरे नूह में की गई है। जो अलवर चौक है उससे आगे किसी गाड़ी को नहीं जाने दिया जा रहा। तो आप अंदाजा लगाइए कि मंदिर की तरफ अगर कोई जाने के सोचे भी तो उसका सोचना ही बिल्कुल गलत है।
जी
नूह के अंदर तो पहले बाहरी व्यक्ति दाखिल ही नहीं हो सकता, अगर गलती से आ भी जाए तो वो मंदिर की तरफ नहीं जा सकता। तो कहीं ना कहीं प्रशासन जिस तरीके से सख्त है कि किसी शोभा यात्रा को नहीं निकलने दिया जाएगा, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति बन सकती है।
बिल्कुल, और ये जो प्रशासन की सख्ती है इसी का ये नतीजा कि नूह जिले में दाखिल होना चाह रहे थे कुछ साधु संत जो अयोध्या से निकले थे नूह पहुंचने के लिए, उनको भी रोक लिया गया सोना में।
जी ट्वेंटी नजदीक है।
पत्रकारिता कोई इमोशन नहीं है, ना अपना कोई ज्ञान देना है और ना कोई विचार थोपना है। पत्रकारिता क्या है? पत्रकारिता का मतलब है सही जानकारी इकट्ठा करना और तथ्य बताना। पत्रकारिता आज जितने महत्वपूर्ण दौर में है, शायद पहले नहीं थी। इस दौर से निकलने के लिए सिर्फ सच दिखाने की जरूरत है, वो सच जो आपके हित को आगे रखे। इसलिए अब रात नौ बजे प्राइम टाइम नहीं होगा, ये आपका टाइम होगा।
जगविंदर पटियाल के साथ देखिए पब्लिक इंटरेस्ट सोमवार से शुक्रवार रात नौ बजे सिर्फ एबीपी न्यूज पर। एबीपी न्यूज आपको रखे आगे। एबीपी न्यूज आपको रखे आगे।